दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं Shruti Creation Biz के Products के बारे में। जैसे कि आप जानते हैं Shruti Creation Biz 500 से भी ज्यादा Products आपके अमेज़न के अकाउंट में लिस्ट करके देती है। अब दोस्तों मान लीजिए उन Products में से आपको कोई ऑर्डर रिसीव होता है तो उस ऑर्डर को आप कैसे चेक कर पाएंगे और साथ ही साथ उस ऑर्डर को कैसे Process कर पाएंगे वो मैं आपको बता देता हूं। दोस्तों आप देख सकते हैं ऊपर आपको कुछ ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, उसमें से आपको चौथा ऑप्शन सिलेक्ट करना है ऑर्डर्स। जैसे आप उसके ऊपर कर्सर लेके जाओगे नीचे आपको कुछ ऑप्शंस दिखाई देंगे, तो उसमें से आपको मैनेज ऑर्डर्स के ऊपर क्लिक करना होगा। आप जैसे ही मैनेज ऑर्डर के ऊपर क्लिक करोगे आप यहाँ पे देख सकते हैं हमको एक ऑर्डर रिसीव हुआ है और ये ऑर्डर दो दिन पहले आया था और यहाँ पे ऑर्डर से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन दी गई है, जैसे कि ऑर्डर डिटेल्स भी है, ऑर्डर का इमेज भी है, प्रोडक्ट का नाम भी है और भी सारी डिटेल दी गई है। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं आपको चार ऑप्शंस और भी दिए गए हैं, जैसे कि सबसे पहला ऑप्शन है कंफर्म शिपमेंट, दूसरा है प्रिंट पैकिंग स्लिप, तीसरा है प्रिंट टैक्स इनवॉइस और चौथा है कैंसिल ऑर्डर। तो दोस्तों ये सारे क्या काम करते हैं वो मैं आपको बता देता हूं। देखिए सबसे पहले तो आपको क्या करना है, जब भी आपको कोई ऑर्डर रिसीव होगा आपको प्रिंट पैकिंग स्लिप के ऊपर क्लिक करना है। आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने एक विंडो ओपन हो जाएगी। यहां से आपको इस पीडीएफ को सेव करना होगा। सेव करने के लिए देखिए आपके सामने ये प्रिंट का ऑप्शन है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं यहाँ पे आपको सेव करने का ऑप्शन आ जाता है। मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे इस फाइल का नाम एक लिख देता हूँ, आप कोई भी नाम दे सकते हैं, मैं खाली एग्जाम्पल के हिसाब से यहाँ पे एक लिख रहा हूँ और उसके बाद में मैं सेव कर देता हूँ। उसके बाद में दोस्तों जो अगला ऑप्शन है वो है प्रिंट टैक्स इनवॉइस। इसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना होगा। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने एक विंडो ओपन हो जाएगी। आप देख सकते हैं अमेज़न का ये टैक्स इनवॉइस ओपन हो चुका है। इसको भी आपको सेव करना होगा as a PDF file. Save करने के लिए अगर आपके सामने प्रिंट का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आपको राइट क्लिक करके प्रिंट के ऊपर क्लिक करना होगा। उसके बाद में आपके सामने इस तरीके का प्रिंट का ऑप्शन आ जाएगा। सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे आप क्लिक करेंगे आप इसको सेव कर पाएंगे। यहाँ पर मैं फाइल का नाम टू लिख देता हूं, आप अपने हिसाब से कुछ भी लिख सकते हैं। उसके बाद में सिंपली मैं सेव के ऊपर क्लिक कर देता हूं। दोस्तों इन दोनों डॉक्यूमेंट्स को सेव करने के बाद में आपको Shruti Creation Biz का जो बैकएंड पैनल है उसके अंदर लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के लिए आपको अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड एंटर करना है और उसके बाद में सिंपली लॉगिन के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद में दोस्तों आप Shruti Creation के बैकएंड पैनल में लॉगिन हो जाएंगे। यहां पर आप देख सकते हैं इस तरीके की स्क्रीन आपके सामने आ जाएगी। लेफ्ट हैंड साइड में आपको कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं। यहां पर आपको सबसे पहला जो ऑप्शन है क्रिएट ऑर्डर, इसके ऊपर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद में आपके सामने इस तरीके की स्क्रीन ओपन हो जाएगी। यहां पर आपको दो ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं। सबसे पहला है यूजिंग सीएसवी और दूसरा है प्रोडक्ट वाइज। तो आपको सिंपली प्रोडक्ट वाइज के ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप प्रोडक्ट वाइज के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाता है सिलेक्ट प्रोडक्ट। तो यहाँ पर आपको प्रोडक्ट का नाम एंटर करना होगा। तो जिस भी प्रोडक्ट के लिए आपको ऑर्डर रिसीव हुआ है उस प्रोडक्ट का नाम आपको यहाँ पे एंटर करना होगा। तो हमको हेलीकॉप्टर के लिए ऑर्डर रिसीव हुआ है, उसका नाम है एक्सीड हेलीकॉप्टर। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एक्सीड। देखिए दोस्तों जैसे मैंने एक्सीड लिखा यहाँ पे दो ऑप्शंस आ चुके हैं। तो नीचे वाला ऑप्शन हमको सिलेक्ट करना होगा क्योंकि यही वो प्रोडक्ट है जिसके लिए ऑर्डर रिसीव हुआ है। तो सिंपली मैं इसके ऊपर क्लिक कर देता हूं। तो दोस्तों आपको जो कोई भी प्रोडक्ट का ऑर्डर आएगा उस प्रोडक्ट का नाम आपको यहाँ पे एंटर करना होगा और उसके बाद में सर्च करना होगा। तो देखिए दोस्तों जैसे ही मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया नीचे हेलीकॉप्टर से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन आ चुकी है। इसकी प्राइस है पांच रुपया। इसके अलावा क्वांटिटी भी दी गई है। अगर आपको सिंगल क्वांटिटी के लिए ऑर्डर आया तो एक करना है, दो के लिए आया तो आप यहाँ से दो कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल मैं एक ही कर देता हूँ। और उसके बाद में सिंपली आपको चेकआउट के ऊपर क्लिक करना होगा। दोस्तों आप जैसे ही चेकआउट के ऊपर क्लिक करेंगे आप Shruti Creation की वेबसाइट पे आ जाएंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रोडक्ट से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन दी गई है। उसके बाद में सिंपली आपको प्रोसीड टू चेकआउट के ऊपर क्लिक करना होगा। फिर दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके की स्क्रीन आ जाएगी। यहाँ पर आपको कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद में शिपिंग एंड बिलिंग एड्रेस आपसे पूछ रहा है, तो शिपिंग एड्रेस के अंदर आपको लिखना होगा कस्टमर का एड्रेस, मतलब आपको कस्टमर का नाम लिखना है, मोबाइल नंबर एंटर करना है, एड्रेस एंटर करना है। उसके बाद में कंट्री, स्टेट, सिटी, ये सारी डिटेल्स आपको सिलेक्ट करनी होगी। और नीचे दोस्तों आपको बिलिंग एड्रेस दिया गया है, बिलिंग एड्रेस में आपको अपना एड्रेस यहाँ पे एंटर करना होगा। और उसके बाद में आपको सिंपली सेव एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। और जैसे हम ऑर्डर प्लेस करते हैं ठीक उसी तरीके से आपको ऑर्डर प्लेस करना है और इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के लिए पेमेंट करना होगा। दोस्तों जैसे ही आप पेमेंट कर देंगे उसके बाद में Shruti Creation Biz की तरफ से आपको एक मेल आएगा। उस मेल के अंदर आपको वो दो डॉक्यूमेंट को अटैच करना होगा जो हमने अभी हाल फिलहाल में डाउनलोड किए थे। उसके बाद में दोस्तों Shruti Creation Biz के वेयरहाउस से प्रोडक्ट को पैक करके आपके कस्टमर्स तक डिलीवर कर दिया जाएगा। दोस्तों मैं आपको बता दूं, प्रोडक्ट को डिस्पैच करने के बाद में आपको Shruti Creation की तरफ से एक और मेल आएगा जिसके अंदर आपको एक ट्रैकिंग आईडी मिलेगा। उस ट्रैकिंग आईडी को आपको अपने अमेजॉन के सेलर पैनल के अंदर अपडेट करना होगा और वो आपको कहां पे अपडेट करना है वो मैं आपको बता देता हूं। देखिए दोस्तों, जो पहला ऑप्शन है कंफर्म शिपमेंट, इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने ये पेज आ जाएगा। आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और नीचे आपको एक ऑप्शन दिया गया है सेल्फ शिप कंफर्म शिपमेंट। तो यहां पर आपको अपना शिपिंग का डेट है वो यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद में कैरियर का डिटेल सिलेक्ट करना है। आप जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपको मल्टीपल कुरियर कंपनी के नाम आ जाएंगे। तो जिस भी कुरियर कंपनी से भेजा गया है प्रोडक्ट वो आपको सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद में आपको शिपिंग सर्विस भी सिलेक्ट कर लेनी है और ट्रैकिंग आईडी आपको यहाँ पे अपडेट करना है। उसके बाद में आपको क्लिक करना होगा सेल्फ शिप कंफर्म शिपमेंट के ऊपर और उसके बाद में दोस्तों आपका सारा काम हो जाएगा। मैं आपको एक चीज बता दूं, आपको कंपनी के डिटेल, ट्रैकिंग आईडी, सारी चीजें Shruti Creation की तरफ से मेल में मिलने वाली है, तो वो सारी डिटेल आपको यहाँ पे अपडेट करनी है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, इस ट्रैकिंग आईडी की मदद से कस्टमर्स अपने प्रोडक्ट को ट्रैक कर पाएंगे, इसलिए ट्रैकिंग आईडी आपको यहाँ पे अपडेट करना पड़ता है।